Hey guys, good morning, कैसे हैं आप सभी? I hope you are well. तो स्टूडेंट्स, Current Affairs की सीरीज में आज हम पढ़ेंगे 29 मार्च की Current Affairs. चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। Now come to first current affair. LIC world's strongest insurance brand. Student, LIC बना है वर्ल्ड का strongest insurance brand. Students, brand finance insurance hundred twenty four की रिपोर्ट में पता चला है कि एलआईसी वर्ल्ड का स्ट्रॉन्गेस्ट इंश्योरेंस ब्रांड बना। स्टूडेंट, जो एलआईसी की ब्रांड वैल्यू है वो 9.8 बिलियन डॉलर है। इस ब्रांड वैल्यू पे एलआईसी बना है वर्ल्ड का strongest insurance brand. Okay student, और सेकंड नंबर पे कौन है? कैथाई लाइफ सेकंड नंबर पे। Okay, now come to second current affair. Gujarat state education minister launch Shiksha reform. Student, Gujarat state के एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? प्रफुल्ल पंसारिया जी हैं। उन्होंने लॉन्च किया शिक्षा रिफॉर्म। स्टूडेंट, शिक्षा रिफॉर्म्स क्या होता है? जो एजुकेशन है उसमें कुछ नई नई टेक्नोलॉजी यूज़ करना, उसमें कुछ इन्वेंशन नए नए रखना, ऐसा उन्होंने किया है। ओके स्टूडेंट, तो Gujarat minister of state for education कौन? Praful Pansheriya ji launch online learning platform Shiksha reforms in Surat to to revolutionise education particularly in technology. Students, जो गुजरात के एजुकेशन मिनिस्टर है उन्होंने ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म को शुरू किया है और वहीं जो एजुकेशन है उसमें रिवोल्यूशनाइज लाए हैं और जो टेक्नोलॉजी है उसमें काफ़ी बेहतर तरीके से और बच्चों को पढ़ाने की कोशिश की है। ओके स्टूडेंट, उन्होंने एआई और साइबर एआई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और साइबर सिक्योरिटी से जुड़े हुए कुछ नए नए शिक्षा रिफॉर्म्स किए हैं। ओके, और किसके साथ कोलैब में किया? माइक्रोसॉफ्ट एंड फिनिश यूनिवर्सिटी के साथ उन्होंने किए हैं। Okay, now come to third current affair. Allahabad high court strike down Madras education act. Student, Allahabad high court ने स्ट्राइक डाउन किया मद्रास एजुकेशन एक्ट में। स्टूडेंट्स, यूपी बोर्ड का मद्रास एजुकेशन एक्ट है जिसमें स्पेसिफिक एक रिलीजन के बारे में बताया जाता है, सिर्फ एक रिलीजन के बच्चों को वहाँ पे पढ़ाया जाता है और वहाँ पे कोई टेक्नोलॉजी की कोई बात नहीं है। वहाँ पे जो आजकल की न्यू टेक्नोलॉजी की स्टडीज़ होती है उनके बारे में कोई बात नहीं है। वहाँ पे जावा वगैरह कुछ नहीं सिखाया जाता। वहाँ पे सिर्फ बच्चों को वहाँ पे सिर्फ इस्लामिक चीज़ें बताई जाती है कि इस्लाम में कैसा होना चाहिए, क्या होना चाहिए, सिर्फ ये बातें वहाँ पे बताई जाती है। वहाँ पे बच्चों को कंप्यूटर सिखाना, कोई साइड एक्टिविटीज़ कुछ नहीं बताई जाती। ओके सर, तो स्टूडेंट ऐसे में जो लखनऊ बेंच है इलाहाबाद हाई कोर्ट के, उसने डिक्लेयर किया है कि UP board Madras education act 2004 को अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, इसे बैन कर दिया जाए, इसे बंद कर दिया जाए, क्योंकि ये काफ़ी वॉयलेशन ला रहा है हमारे सेकुलरिज्म के लिए। जो आर्टिकल 14, 15, 21, 22, 21 एंड 21 ए है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, उसमें काफ़ी वायलेशन ला रहा है। और वहीं साथ साथ जो हमारे यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन एक्ट 1956 का सेक्शन 22 है उसमें भी सेकुलरिज्म के लिए ये काफ़ी ज़्यादा वायलेशन ला रहा है। तो इसके चलते हुए जो हमारी इलाहाबाद हाई कोर्ट है उसने स्ट्राइक डाउन किया मद्रास एजुकेशन एक्ट भी। और स्टूडेंट साथ साथ इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ऐसा कहा है कि the Allahabad high court rule that a secular state has no power to create a board for religion education और establish a board for school education only for a particular reason. ऐसा इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बोला है कि कोई भी एक पर्टिकुलर स्टेट कोई भी ऐसा बोर्ड नहीं बना सकते जो सिर्फ एक रिलीजन के बारे में पढ़ाए, या फिर एक ऐसा स्कूल नहीं बना सकते सिर्फ इसमें एक ही तरह के बच्चे पढ़े, मतलब इस्लामिक स्कूल नहीं बन सकता सिर्फ इसमें इस्लामिक बच्चे पढ़े, या फिर एक इस्लामिक बोर्ड नहीं बन सकता। ओके, ऐसा इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बोला है।
इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ऐसा बोला है कि बच्चों को ऐसे तरीके से पढ़ाया जिनसे वो हमारे यूथ काफ़ी हमारे लिए अच्छा काम करे, हमारे जनरेशन काफ़ी अच्छी रहे, तो इसके लिए ऐसा इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बोला है। और स्टूडेंट से अपील किसने फाइल किया? ये अपील अंशुमन सिंह राठौड़ जी ने फाइल किया। ओके, और स्टूडेंट इस अपील में ऐसा कहा गया है कि जो ये मद्रास मद्रास एजुकेशन एक्ट है, इसे एजुकेशन मिनिस्टर ना चलाकर, इसे एजुकेशन गवर्नमेंट ना चलाकर, इसे एक माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट इस एक्ट को चला रहा है। Okay, now come to fourth, historic day night women's Ashes test at MCG. MCG क्या है? Melbourne cricket ground. Melbourne cricket ground में हिस्ट्री रिकॉर्ड हुई है जिसमें डे एंड नाइट का वुमेन एशेज मैच चल रही है। कब चलेंगे? 2025 में ये मैचेस होंगे। स्टूडेंट्स ये हिस्टोरिक मूव कैसे है? क्योंकि पहली बार हो रहा है मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में कि मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड होस्ट करने जा रहा है डे नाइट टेस्ट मैच को, जो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लिश के बीच मतलब इंग्लैंड के बीच में ये वुमेन्स क्रिकेट टीम का मैच होता है। और स्टूडेंट्स ये पहली बार ऐसा है कि पिंक बॉल टेस्ट ये होगा इस मतलब मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में पहली बार पिंक बॉल टेस्ट किया जाएगा। ओके स्टूडेंट, और ये फोर डे मैच होगा जो इंग्लिश और ऑस्ट्रेलियन के बीच में होगा। कब से कब तक? थर्टी दिसंबर थर्टी जनवरी से लेकर सेकेंड फरवरी तक टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव में ये मैच होंगे। Okay, now come to fifth, Hansa Mishra appointed as director in UPSC. Student UPSC की फुल फॉर्म क्या है? यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन इसकी फुल फॉर्म है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। तो स्टूडेंट्स हंसा मिश्रा को अपॉइंट किया गया है यूपीएससी के डायरेक्टर के तौर पर। स्टूडेंट्स ये पाँच साल तक इनका जो कार्यकाल है वो रहेगा, उसके बाद आगे ऑर्डर्स तक भी रह सकता है, मतलब आगे भी देख सकते हैं कि क्या पता इनके जो रिटायरमेंट एज हो तब तक ये रह सके। Okay, now come to six, Phool Bahadur the first Magahi novel in English. Student first Magahi novel English में ट्रांसलेट हुई है फूल बहादुर। स्टूडेंट्स स्टूडेंट जो मगाई लैंग्वेज थी वो इन वो हिंदी लैंग्वेज से भी पहले की लैंग्वेज थी और ये बेसिकली झारखंड, वेस्ट बंगाल या फिर बिहार के रीजन में, बेसिकली बिहार में ज़्यादा ये लैंग्वेज यूज़ की जाती थी, लेकिन अब इसका कुछ ज़्यादा प्रचार नहीं है इस लैंग्वेज का, इसलिए हमें कभी सुनने को भी नहीं मिली है ऐसी लैंग्वेज। ओके, तो स्टूडेंट फूल बहादुर को किसने लिखा है? जयंती पति जी ने लिखा था 1928 में, जिसका ट्रांसलेशन किसने किया है? जम्मू कश्मीर के lieutenant governor Manoj Sinha launch English translation of Magahi novel Phool Bahadur in Patna. Student जो हमारे जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा जी, उन्होंने इसका ट्रांसलेशन को लॉन्च किया है। ये ट्रांसलेशन किसने किया? अभय के जी ने ये ट्रांसलेशन किया। पब्लिश किसने किया? Penguin Random House in India ने इसे पब्लिश किया। और लिखी किसने थी? जयंत पति 1928 में उन्होंने लिखी थी। ओके, अब हम कुछ शॉर्ट न्यूज पढ़ते हैं। First, Neeraj Chopra name as Eveready's new brand ambassador. Student जो नीरज चोपड़ा जी हैं उन्हें एवर रेडीज का न्यू ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। Okay, now come to eighth, Bassirou Diomaye Faye named as Senegal's new president. So Bassirou Diomaye Faye है जो सिंगल्स के नए प्रेसिडेंट बने हैं। Okay, now come to ninth, Luis Montenegro name as Portugal prime minister. Student जो लुइस मोंटेग्रो है वो पुर्तगाल के प्राइम मिनिस्टर बने हैं। ओके, तो तो student that for today. If you like the video give it thumbs up and press the button. Thank you so much, bye.